Job work, अगर हम Job work की बात करें तो gst Law के अंदर एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में या फिर सर्विस इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं तो ऐसे में Job work का जो कॉन्सेप्ट है आपको बहुत फ्रीक्वेंटली जो है सुनाई देगा। तो ऐसे में Job work को समझना हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। Being a businessman, being a accounting professional, being a chartered accountant, company secretary, अगर हम किसी भी तरह से अकाउंटिंग एंड टैक्सेशन के प्रोफेशन में है तो ऐसे में Job work के जितने भी प्रोविजन gst Law में दिए गए हैं वो आपको पता होना जरूरी है। अब हम बात करते हैं कि Job work क्या है। तो ऐसे में मान लेते हैं कोई भी मैन्युफैक्चरर, कोई भी मैन्युफैक्चरर, तो हमारे केस में एक एग्जांपल है मिस्टर राम, जो एक मैन्युफैक्चरर है, और ये क्या करते हैं बेसिकली जो थ्रेड होता है, थ्रेड धागा, धागे से ये जो फुटवेयर, जो आपके शूज वगैरह होते हैं, तो इस फुटवेयर का एक अपर पार्ट होता है जो धागे से बना होता है। तो ये क्या करते हैं बेसिकली फुटवेयर का जो अपर पार्ट है उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। इस धागे के जरिए मैन्युफैक्चरिंग की जाती है और जो फुटवेयर का जो अपर पार्ट होता है वो मैन्युफैक्चर किया जाता है। अब होता क्या है कि इस अपर पार्ट के अंदर एक इलास्टिक मटेरियल यूज किया जाता है, एक इलास्टिक मटेरियल यूज किया जाता है, और मिस्टर राम जो है वो अपना जो धागा है, मान लेते हैं यहां पर मिस्टर राहुल है, और मिस्टर राम क्या करते हैं अपने इस धागे को मिस्टर राहुल के यहां पर जो है भेज देते हैं, सेंड करते हैं। और मिस्टर राहुल यहां पर क्या करते हैं, वो इस धागे पर सर्टेन प्रोसेस अप्लाई करते हैं, सर्टेन वर्किंग करते हैं, और आफ्टर that इस धागे से वो इलास्टिक बनाते हैं और इलास्टिक जो है वापस मिस्टर राम को जो है भेज देते हैं। और मिस्टर राम क्या करते हैं, इस इलास्टिक का यूज करते हुए जो भी गुड्स वो मैन्युफैक्चर करते हैं, that is upper part of the shoes, वो जो है इसके अंदर इलास्टिक यूज करते हुए अपना जो अपर पार्ट है उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। अब यहां पर अगर आप देखें कि हुआ क्या है, अगर आप सीखना चाहते हैं gst, income tax, TDS, ESIC, EPF, तो ऐसे में आप विजिट करें हमारी वेबसाइट www.allaboutaxes.in। यहां पर कोर्सेज सेक्शन के अंदर आपको बहुत सारे कोर्सेज मिल जाते हैं, इनकम टैक्स से रिलेटेड, टीडीएस से रिलेटेड, ईएसआईसी, ईपीएफ से रिलेटेड, gst से रिलेटेड। अगर आप बनना चाहते हैं प्रोफेशनल एक्सपर्ट और हर बारीकियां जो लॉज के अंदर बताई गई है, कानून के अंदर बताई गई है, और प्रैक्टिकल वर्कशॉप्स, कैसे आप रिटर्न्स फाइल करेंगे, कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे आप TAXES की पेमेंट करेंगे, अगर कोई नोटिस मिलता है तो उसको आप किस तरह हैंडल करेंगे, तो ये सभी बातें जो है हमारे कोर्सेज के अंदर आपको जो है विद प्रैक्टिकल वर्कशॉप जो है यहाँ पर बताई गई है। तो ऐसे में जरूर विजिट करें, बहुत सारे डेमो वीडियोस आपको दिए गए हैं, बहुत सारा फ्री मटेरियल कंटेंट भी आपको दिया गया है। और सबसे बड़ी बात, आप जो है डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हैं। हमारी ऐप है All About Taxes के नाम से, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया गया है। तो इसका मतलब यह है कि आप कभी भी किसी भी समय किसी भी डिवाइस पर किसी भी टाइम कहीं पर भी ये सभी कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं। तो ऐसी कोई लिमिटेशन आपके पास नहीं होगी। अनलिमिटेड व्यूज आपको दिए जा रहे हैं और साथ ही जो है आपको दो साल तक की वैलिडिटी दी जा रही है। It means दो साल तक जितने भी अपडेट्स होंगे वो सभी इन कोर्सेज के अंदर आपको दिए जाएंगे। साथ ही आपको जो है यहाँ पर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी दी जाएगी। अगर आपको कोई भी प्रैक्टिकली असाइनमेंट्स के अंदर प्रॉब्लम आती है तो ऐसे में आप हमें कॉल कर सकते हैं, एनी डेस्क पर आपको जो है सपोर्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ऐसे में एक बार जरूर विजिट करें और देखें कि ये कोर्सेज आपके लिए कितने यूजफुल हो सकते हैं। कि मिस्टर राम ने यह जो धागा है, यह जो धागा जो मिस्टर राहुल को सेंड किया, इन्होंने यह धागा मिस्टर राहुल को सेल नहीं किया है, सेल नहीं किया है। इन्होंने सिर्फ वो प्रोसेस अप्लाई करने के लिए कि उस धागे से जो इलास्टिक बनाई जाती है, वो जो प्रोसेस है वो अप्लाई करने के लिए यह धागा मिस्टर राहुल के यहां पर सेंड किया और मिस्टर राहुल ने उस धागे पर सर्टेन प्रोसेस अप्लाई की और उस धागे को कन्वर्ट किया in the form of elastic और इलास्टिक को वापस से भेज दिया मिस्टर राम के पास। और मिस्टर राम ने इस इलास्टिक का यूज करते हुए जो भी फुटवेयर का अपर पार्ट है उसको मैन्युफैक्चर किया। अब यहां पर जो मिस्टर राहुल है, जो मिस्टर राहुल है उन्होंने जो प्रोसेस अप्लाई की वो अपनी गुड्स पर अप्लाई नहीं की, वो की किसी दूसरे व्यक्ति की गुड्स पर। Process applied on goods of another person, किसी दूसरे व्यक्ति की गुड्स पर वो प्रोसेस अप्लाई की और उसके बाद उन गुड्स को जो है वापस उस व्यक्ति के पास भेज दिया। तो जहां पर आप अपनी गुड्स पर कोई प्रोसेस अप्लाई करते हैं तो ऐसे में आप एक नॉर्मल सप्लायर है। फॉर एग्जाम्पल जो मिस्टर राहुल है, मान लेते हैं वो थ्रेड खुद ही खरीदते हैं, जो धागा है वो खुद ही खरीदते हैं और उस धागे को वो इलास्टिक बनाकर बेचते हैं। तो ऐसे में ये कहलाती है मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि यहां पर आपने जो प्रोसेस अप्लाई की वो अपनी ही गुड्स पर अप्लाई की। लेकिन यहां इस केस में जब मिस्टर राम ने जो धागा सेंड किया तो ऐसे में जो धागे पर प्रोसेस अप्लाई की वो मिस्टर राहुल का धागा नहीं है, मिस्टर राहुल से बिलोंग नहीं करता, वो धागा किससे बिलोंग करता है, मिस्टर राम से। तो ऐसे में जब थ्रेड, जब जो धागा है वो किसका है, अनदर पर्सन का, अनदर पर्सन का। तो ऐसे में आप इसको जो प्रोसेस अप्लाई कर इलास्टिक बनाते हैं, ये कहलाता है job work.
जहां पर आपने जो प्रोसेस अप्लाई की वो अपनी गुड्स पर नहीं की, किसी दूसरे व्यक्ति की गुड्स पर प्रोसेस अप्लाई की, वो कहलाता है Job Work. और जो इस प्रोसेस को करता है, यहां पर हमारे केस में मिस्टर राहुल ने यह प्रोसेस अप्लाई की है, ये कहलाएंगे Job Worker. और वो गुड्स जिससे बिलोंग करती है वो कहलाते हैं principal. It means हमारे केस में जो मिस्टर राम है वो क्या है, principal है। तो जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की गुड्स पर कोई प्रोसेस अप्लाई करता है तो वह Job Work कहलाती है, और जो यह Job Work प्रोसेस करता है वो Job Worker कहलाता है, और जिसकी गुड्स पर यह Job Work की जाती है वो principal कहलाता है। तो सेक्शन 2 क्लोज 68 के अंदर Job Work की डेफिनेशन दी गई है। Job work means any treatment और प्रोसेस अंडरटेकन बाय ए पर्सन. किसी व्यक्ति के द्वारा जब कोई ट्रीटमेंट या प्रोसेस की जाती है, जो कि हमारे केस में मिस्टर राहुल के द्वारा की गई है, on the goods belonging to another registered person. जो गुड्स क्या है, किसी दूसरे व्यक्ति से बिलोंग करती है। तो हमारे केस में यहां पर कौन है दूसरा व्यक्ति, mister Ram. And the expression job worker shall be construed accordingly. It means जो यह प्रोसेस है यह Job Work कहलाती है, और इस प्रोसेस को करने वाले को Job Worker कहा जाता है, और जिसकी गुड्स पर यह प्रोसेस अप्लाई की जाती है उसे कहा जाता है principal. तो ये बेसिकली डेफिनेशन दी गई है gst Law के अंदर Job Work की। जब आप अपनी ही गुड्स पर कोई प्रोसेस अप्लाई कर उसको सेल करते हैं तो वो सिंपली नॉर्मली मैन्युफैक्चरिंग कहलाती है, और आप एज ए नॉर्मल सप्लायर जो है gst Law के तहत ट्रीट किए जाते हैं। लेकिन जब आप किसी दूसरे व्यक्ति की गुड्स पर जो है कोई प्रोसेस अप्लाई करते हैं, कोई ट्रीटमेंट अप्लाई करते हैं और उसके बाद उन गुड्स को वापस उसी व्यक्ति को भेज देते हैं, तो यह प्रोसेस Job Work कहलाती है, और जो यह व्यक्ति जो Job Work करता है वह Job Worker कहलाता है, और जिसकी गुड्स पर यह प्रोसेस की जाती है वह principal कहलाता है। तो ये बेसिकली है job work, job worker and principal का कॉन्सेप्ट। अब बात आई कि आप देख पा रहे हैं कि principal ने ये जो गुड्स सेंड की, जो थ्रेड सेंड किया, ये सेल नहीं की गई, इसको जो है सप्लाई नहीं किया गया। लेकिन अब धागे की जब गुड्स की मूवमेंट होगी up to the place of job worker, तो क्या ऐसे में इस मूवमेंट के दौरान क्या कोई टैक्स की बात होगी? क्या मिस्टर राम जो है इस मूवमेंट के लिए क्या टैक्स पे करेंगे? तो ऐसे में काफी सारे सवाल यहां पर आते हैं।
Job worker किस तरह से जो है जो भी प्रोसेस अप्लाई करेगा उसके लिए जो है अमाउंट चार्ज करेगा principal से। तो ये सभी बातें जो है हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में हमने देखा कि Job Work क्या होती है, Job Worker किसे कहते हैं और principal GST Law के अंदर किसे माना गया है।